जहें दोस्तों, तो हम लोग फिर से हाजिर हैं, एक बहतरीन कुश्यन के साथ में मुझे करना है कार्ल पीर्सन का कॉफिसियंट अफ कोरिलेशन, किसके बीच में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के बीच में कोरिलेशन मुझे बताना है देखिए, कभी भी जब आप कोरिलेशन के कैलकुलेशन करने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि एक्जाम में कोरिलेशन आपसे पूछा जरूर जाएगा तो क्या करना चाहिए, मुझे देखना चाहिए, जो दो वेरेबल्स मुझे दिये गए हैं, वो कैसे कैसे, उनका क्रम क्या है तो देखो, एक्सपोर्ट मेरा लगातार बढ़ रहा है, और अगर घट भी रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं इंपोर्ट भी मेरा उसी क्रम में बढ़ रहा है, और फिर बाद में घट भी रहा है एक्सपोर्ट और इंपोर्ट को संतुलित में रहना होता है, ऐसानी कि आप बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट कर लेंगे, बहुत ज़्यादा इंपोर्ट कर लेंगे एक अच्छी कंट्री एक्सपोर्ट और इंपोर्ट में संतुलन बना के रखती है तो ये क्रम मुझे बता रहा है कि मेरा जो कोरिलेशन निकलेगा वो पॉजिटिव निकलेगा जब दोनों चर एक ही दिशा में चलते हैं वहां कोरिलेशन भी होता है और पॉजिटिव होता है जब एक की धारा कुछ और दूसरे की धारा कुछ और तब वहां पर निगेटिव कोरिलेशन होता है या तो जिरो कोरिलेशन होता है तो यहां मेरा कोरिलेशन पॉजिटिव निकल के आएगा क्या निकल के आएगा हम लोग साथ में मिल करके solve करेंगे इसको exam में चाहिए 15 नंबर तो इसको सीखना है जरूरी अच्छा लग जाए तो like कर देना comment box में आकर प्रतिक्रिया जरूर देना मतलब comment जरूर करना अच्छा या बुरा कुछ भी और share तो अपने उन दोस्तों के साथ जरूर कर लेना जो इस समय स्टाटिस्टिक्स को अपने syllabus में बढ़ रहे हैं कि नहीं हाँ जी है कर देंगे ठीक है आँ देखो इसको मैं करूंगा कैसे shortcut method से पिछला question दिया था direct method से इसमें मैं चेक ही नहीं करूंगा direct से लगे ना लगे मैं चेक ही नहीं करूंगा मैं direct shortcut पे चलूंगा question में बहुत कम लिखके आता है कि कौन सा method लगाओ वहां बताया जाता है सिर्फ correlation बताओ तो मैं shortcut में चलूंगा n is equal to 3,3,6,1,7 n is equal to 7 next column होता है dx मैं करूंगा x minus a अगला होगा dx square इधर होगा dy मैं करूंगा y minus a अगला होगा dy square अगला होगा dx dy ओके पर्मूला भी देख लो भाई मैं यूज करूंगा r बराबर sigma dx dy into n minus sigma dx into sigma dy upon root में इधर stigma dx का whole stigma dx square into n minus sigma dx का whole square दूसरे ब्राइकेट में stigma dy square into n minus sigma dy का whole square यह use करूंगा मुझे चाहिए n चाहिए मिल गया मुझे का चाहिए dx चाहिए यहाँ से मिलेगा sigma dx DM D sqi eἱR चाहिए,िहांसे मिलेगा सिंग्ड D X sqi io बभा बुझे डी y चाहिए,ढ़ासे मिलेगा सिंग्ड di y sqi यहान से मिलेगा मुझे चाहिए सिंग्wha d y y αoter यहांसे मिलेगा ऑकimento did कि यह समझ में आता है,onceанд Contra प् sm concerned समझ में आता है यह बन जाएगा आओ करते हैं इसको ए लेते हैं किसी को ए लेते हैं 55 को तो 42 से 55 को माइनस करेंगे बचेगा माइनस का 13 कितना बचेगा माइनस का 13 बचेगा इधर बचेगा 8 15 ठीक 54 से 55 माइनस करेंगे तो माइनस का 11 बचेगा 58 से करेंगे तो प्लस का 3 आएगा प्लस का 3 लिखना जोड़ी नहीं है 55 से 55 जीरो आजाएगा जब 89 से करेंगे तो 9 से 5 जाएगा 4 और 8 से 5 जाएगा तो 3 थीन आट से 5 जाएगा तो थीन और 9 जाएगा तो चहाटव 6 से पांच जाएगा तो एक और 6 से पांच जाएगा तो एक चलो डी वाई कर लेता हैं डी वाई में डी ऑई में क्या ले लिया जाए इधर भी हम लोग किसको ले ले 53 को ले लता हैं 56 से जाएगा तो माइनस का नहीं प्लस का तीम उनचास के जाएगा तो माइनस का 4 53 तूज जीरो 58 से जाएगा तो कितना बचेगा 58 को लेना चाहिए था आठावन अठावन दो बार आया था मैं 58 को लेता हूँ तो 56 माइनस यह 2 आ जाएगा 49 करेंगे तो यह माइनस का 9 आ जाएगा भाई 53 से करेंगे तो माइनस का 13 5 माइनस का 5 इधर 0 65 से करेंगे तो 5 और 2 7 है शेतर से करेंगे तो 16 से 8 जाएगा आठ और इधर 18 18 से करेंगे तो 0 चलो सिग्मा डी एक्स का टोटल करो तो देखो 3, 4, 3, 7, 3, 10, 31, चार, 37, 3, 7, 1, 8, 8, और 1, 9, 99 है पलस का, और माइनस का है 3, 1, 4 और 1, 2, तो 11 से 4 जाएगा तो बचेगा 7, और इधर 8 से 2 जाएगा तो बचेगा 6, या जाएगा67, फिर से एक बार देख लो भाई, 3, 1, 4, 4, 8, 8 और 3, 11, चार तीन साथ एक आठेक नौ ठीक है इधर आओ तो अठारा साथ 25 है प्लस का प्लस का कितना है 25 माइनस का कितना है नौ दू ग्यारा पांच 16 तो 15 से 6 आएगा 9 बस 9 ही आएगा प्लस का 9 अब मुझे क्या करना है मुझे चाहिए सिग्मा डी एक्स डी इसको पहले कर लेंगे ये कॉलम हम बाद में करते हैं हम बाद में करते हैं आप चाहे जैसे कर ले मेरा क्या मानना होता है कि अगर मैंने इन सारे कॉलम्स को भर दिया तो यहां का multiply देते समय कहीं ऐसा नहों इसकी जिगा में ये वाली value ठालू इसलिए इसको सबसे पहले कर लेना चाहिए मुझे लगता है आपको लगता हो तो कर लेना नहीं लगता हो कोई बार नहीं चलो देखो भाई तो 13 दून 26 और हो जाएगा plus का माइनस माइनस तेज़ फिर इसको कर लो अठारा दूना 36 और अठारा तियां कितना होता है भाई चववन तो अठारा तियां चववन का चार हासिला गया पांच अठार चपको 72 और पांच 77 और यह 0 ओके तो चलो मैं इसको 18 वाले को एक बार चेक कर लेता हूँ वैसे गलती होने के संभावना है कम रहती है लेकिन फिर भी इंसान है और गलतीयां इंसानों से ही होती है तो यह गलतीयां हम छोड़ना नहीं चाहते हैं 43 774 यह यह आगा और 34 इंटू 7 भी देख लू हाँ 238 यह आएगा चलो एक बार इसका टोटल भाई करते हैं तो टोटल कर लो 9 6 15 15 यह वाले पंदरा लग कर दो 9 6 15 15 और 8 15 और 8 कितना होगा 23 24 27 के साथ हांसे लागे है 2 2 2 4 9 4 13 13 13 13 13 16 16 और 7 23 हांसे लागे है 2 2 2 4 4 7 4 11 11 13 में से माइनस कर दो माइनस का पंदरा तो 7 से 5 जाएगा 2 3 से 1 जाएगा 2 यह 1112 सिगमा डी वाई डी एकस डी वाई कितना जाएगा 1102 ऐस चलो इसको एर कर लो तो 13 का कितना होता है 169 होता है 13 इंटू 13 169 होता है हां फिर भी चेक करना जुरूरी है 11 का 121 होता है है ना चेक कर लेता हूं भाई 11 का होता है 121 है तीन तीन नौ यह 0 34 का कितना होगा भाई यह तो 34 1156 है 43 का कितना होगा 43 43 43 43 इंटू 43 1849 और यह 121 चलो टोटल कर लो नौ एक 10 दस नौ उननिस उननिस छेपच्चिस पच्चिस और नौ पच्चिस और नौ चोँतिस एक पैंतिस के पांच हां से लागए तीन छे तीन नौ नौ दो ग्यारा ग्यारा और पांच ग्यारा पांच होता है सोला सोला चार बीस बीस दो बाईस इधर 2, 1, 3, 3, 1, 4, 4, 1, 5, 5, 5, 8, 5, 13, 13, 14 और इधर 2 और 1, 3 कितना? 3 तो सिगमा डी एक्स स्क्वाइर क्या आ जाएगा? सिगमा डी एक्स स्क्वाइर 3425 एक बार मैं इसको चेक भी करूँगा 169 प्लस 121 प्लस 9 प्लस 1156 प्लस 1849 प्लस 121 3425 बिल्कुल सही है ठेक है अब क्या करूँगा? इसका स्क्वाइर करूँगा वाही बाला तो 2 दूना चार 99, 81, 25, 0, 7, 49, 48 18 का कितना होता है? 18 into 18 यह होता है 324 और यह 0 तो चलो इसको देखो कितना आएगा sigma dy स्क्वाइर कितना आएगा sigma dy स्क्वाइर चार एक 5, 55, 10, 10, 19, 19, 19, 24 तहीस असे लागे दो आट दो दस दो बारा बारा चार सोला सोला दो अठारा और तीन एक चार चार तुतरासी ओके मेरे पास तभी कि सभी कैलकुलेट हो चुकी है कि एवल उनको यहां पर पुट करना है तो चलो पुट करके देख लेता है आर बराबर कितना ग्यारा सुबाइस इन्टू 7 माइनस 67 इन्टू 9 रूट में इधर कितना आएगा तिकमा डीएस स्क्वाइर चांतिस पच्चिस चांतिस पच्चिस गुड़े साथ माइनस 63 का होल स्क्वाइर इधर 483 गुड़े साथ माइनस 9 का होल स्क्वाइर आर बराबर 72 14 72 14 15 साथ इकन साथ एक आठ और साथ माइनस 9 सती 63 और 9 चाग 54 और 6 इधर सॉल्व करो भाई तो यहां पर सतो पच्चे 35 सादूना 14 तीन सत्रा सतो पच्चे 35 देखो भी गलत हो जाता सतो पच्चे 35 सादूनी 14 और तीन सत्रा साथ चोग 28 और एक 29 साथ यहां 21 और दो 23 माइनस 67 का इसको एर देखो कितना आएगा 67 67 67 67 84 89 इधर कर लो तो 483 483 इंटू 7 33 81 81 माइनस 99 81 तो आर बराबर इधर सॉल्व कर लो इसको 78 54 माइनस 603 यह 72 51 इसको सॉल्व करो कितना आएगा 23 975 माइनस 44 89 उननिस 486 इंटू इधर कर लो माइनस 81 तो आर बराबर बाहतर 51 मतलब 7251 और इधर इनका मल्टिप्लाई दे दो तो यह क्या आ जाएगा उननिस चार सो च्यासी 64 लाख तीस हाजार नहीं छे करोड तीतालिस लाख तीन हाजार आठ सो 64 तीस अड़िस चौन सट तीस अड़िस और उसके बाद भी दो जीरो तो आर बराबर बातर 51 डिवाइड़ बाई इसकी रूट वेल्यू ले लो रूट वेल्यू कितनी आएगी 64 3038 00 8018.96 तो आर बराबर चलो इसको सौल करो बातर 51 डिवाइड़ बाई 8,018.96 प्लस का 9 प्लस ना लगा तो आर तो भही है वो आर इस इकल टू 0.9042 इसको मैं पहले एंसर चेक करता हूँ चलके इसका एंसर कितना आ रहा है मेरा एंसर इसका दिया गया है हाँ एंसर आ रहा है मेरा प्लस में 9.9042 इसका मतलब है यहां पर क्या है positive high and high and very high degree correlation between export and import एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के बीच में क्या होता है high and very high degree correlation होता है export और import के बीच में पूरी full calculation आपको समझ में आ गई होगी उम्मीद करता हूँ अगर वाकई आपको यह समझ में आ गया हो भई तो लाइक जुरू करिएगा और कमेंट बॉक्स में आ करके अपकी प्रतिक्रिया जुरू दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाले वीडियो के नोटिकेशन आपको फटा फट बिना किसी विलम के मिल जाए अगर आपको standard deviation के माध्यम से यही question solve करना हो तो standard deviation में बहुत ही असानी से आप कर सकते हैं कैसे आप sdx ले लो sdy ले लो और उसके बाद में आपको सब कुछ पूरी calculation अलग से नहीं करनी पड़ेगी इसी calculation को अधार बनाकर आप question को solve कर सकते हैं जैसे मानलो आपको sdx निकालना है sdx के लिए क्या करोगे one upon n इदर sigma dx square into n minus sigma dx का whole square और sdy के लिए आप क्या करोगे one upon n sigma dy square into n minus sigma dy का whole square तो देखो सभी value तो मिल रही sigma dx square यह देखो n यह देखो sigma dx यह देखो पूरा solve हो जाएगा बात समझ में आ रही है ना clear है आ रही है हाँ जी सर आ रही है ठीक और इधर y के लिए यही कर लो अराम से question को जब dx dy आ जाए तो आप r के लिए formula क्या लगा लोगे sigma dx dy यह देखो upon n sdx और sdy ऐसे करके आप देख लो सेम एंसर आ जाएगा standard deviation के माध्यम से तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो like जरू करिएगा मिलेंगे अगले वीडियो में एक और बहतरी इन question के साथ अब तक के लिए जैह हिंदूस्ट